गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। आप सर पिछला लेक्चर बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लिए होंगे और उससे, उसी से रिलेटेड आज हम बहुत सारे प्रॉब्लम सीखेंगे कैसे कोई प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है, कैसे आ, कैसे कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, कैसे सारे चीज़ जो वैल्यू सीखे हैं उसका कैसे कैसे यूज किया जाता है, समझ गए। और हम लोग बहुत आगे और बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन के साथ और आ, कुछ सीखेंगे, समझ गए। तब ठीक है सर, क्वेश्चन से हम लोग स्टार्ट करते हैं। हाँ स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन जो सीखे थे। हाँ तो क्या है आपका, इसमें चार क्वेश्चन लिए हैं सर जी। हाँ इसमें चार क्वेश्चन है, ये फर्स्ट क्वेश्चन, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ। तो सबसे पहले पहला नंबर बनाते हैं हम। हाँ सबसे स्टार्टिंग क्या करते हैं हम लोग, पहला नंबर पे बनाते हैं। देखिए पहला नंबर क्या दिया हुआ है कि if sine theta equal to minus one by two and theta lying in fourth quadrant, find the value of other trigonometric ratio. अब यहां पर क्या दे रखा है कि साइन थीटा जो है, साइन थीटा का जो वैल्यू है वो कितना है, माइनस वन बाई टू, और थीटा बिलोंग्स टू बोल रखा है कि थीटा कहाँ है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट में है। थीटा बिलोंग्स टू कितना है, फोर्थ क्वाड्रेंट। तो साइन थीटा का वैल्यू तो वन बाई टू ही है, साइन थीटा का वैल्यू वन बाई टू ही है, लेकिन फोर्थ क्वाड्रेंट होने के कारण ये क्या हो गया, निगेटिव हो गया, समझ गए। तो पूछा है कि और अदर जो ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियो है उसका वैल्यू क्या हो जाएगा, जबकि थीटा हमारा क्या है, फोर्थ क्वाड्रेंट में है। तो हम लोग जानते हैं कि साइन थीटा बराबर कितना होता है, परपेंडिकुलर बाई क्या होता है, हाइपोटेनस। तो इसके मतलब क्या हो गया कि परपेंडिकुलर के नाम पर वन है और हाइपोटेनस के नाम पर कितना है, टू है। और निगेटिव पॉजिटिव तो हम थीटा के अकॉर्डिंग कर लेंगे, समझ गए कि किस क्वाड्रेंट में है तो क्या कब निगेटिव होगा और कब क्या पॉजिटिव होगा। हम तो बोले ना परपेंडिकुलर के नाम पर वन ही है और एच के नाम पर टू ही है, हाइपोटेनस के नाम पर टू ही है। निगेटिव क्वाड्रेंट के कारण लगा कि फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन थीटा क्या होता है, निगेटिव होता है, इसलिए उसके स्थान पर क्या लगा है, निगेटिव लगा है। तो हम लोग यहां से क्या करते हैं कि हम लोग बी निकाल लेते हैं। तो बी इक्वल टू कितना आ जाएगा, एच स्क्वायर माइनस क्या आ जाएगा, पी स्क्वायर। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, चार और कितना हो जाएगा, माइनस एक, मतलब यहाँ कितना आ जाएगा, रूट थ्री आ जाएगा। एच के नाम पर कितना आ गया, रूट थ्री आ गया। तो हम लोग दूसरा निकालते हैं कितना, कि कॉस थीटा हम लोग का कितना आएगा। तो कॉस थीटा और क्या होता है कि बेस बाई क्या होता है, हाइपोटेनस। और फोर्थ क्वाड्रेंट में है थीटा हमारा क्या है, फोर्थ क्वाड्रेंट, फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस थीटा क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो इसलिए बेस हमारा कितना हो जाएगा, बेस हमारा हो जाएगा रूट थ्री और हाइपोटेनस कितना हो जाएगा, टू। तीसरा देखते हैं क्या कि टेन थीटा हमारा कितना आएगा। तो टेन थीटा हमारा क्या होता है, परपेंडिकुलर बाई बेस, और हमारा थीटा फोर्थ क्वाड्रेंट में और टेन थीटा हमारा क्या होता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में निगेटिव होता है। तो परपेंडिकुलर हमारा हो जाएगा वन और बेस हो जाएगा रूट थ्री। फोर्थ हमारा क्या होता है? कॉट थीटा। तो कॉट थीटा बराबर क्या होता है? बेस बाई परपेंडिकुलर, समझ गया? ये भी निगे सॉरी यहाँ पर निगेटिव लगेगा ना, समझ गए? यहाँ पर भी निगेटिव आ जाएगा, कितना आ जाएगा? रूट थ्री हो जाएगा, क्योंकि परपेंडिकुलर तो वन है हमारा, समझ गए? इसके बाद क्या हो जाएगा हम लोग का पांचवा क्या हो जाएगा? सेक थीटा। सेक थीटा बराबर क्या होता है? हाइपोटेनस बाई बेस, और ये सेक थीटा भी फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होता है? पॉजिटिव होता है। तो कितना हाइपोटेनस हो गया? रूट थ्री, सॉरी हाइपोटेनस हो गया टू और बेस हो गया कितना? रूट थ्री। और छठा क्या हो गया? कोसेक थीटा। ये भी क्या होता है? फोर्थ क्वाड्रेंट में निगेटिव होता है। ये कितना होता है? हाइपोटेनस बाई परपेंडिकुलर, और हाइपोटेनस के नाम पर कितना आ रहा है हम लोग का? टू, और परपेंडिकुलर के नाम पर वन, हाँ यानी कितना आ जाएगा? माइनस टू। तो ये सब सारा हो गया सर, हाँ कि फोर्थ क्वाड्रेंट में कौन था? सिर्फ कोस और सेक हमारा क्या होता है? पॉजिटिव, बाकी सबके साइन क्या लगा हुआ है? निगेटिव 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 है, समझ गए? तो कोई भी एक अगर वैल्यू दिया हुआ है और थीटा दिया हुआ है कि इस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा, तो उसके अकॉर्डिंग आप सारा निकाल सकते हैं, हाँ, कि कहाँ कौन सा लाई करता है। तो ये हमारा हुआ पहला क्वेश्चन। अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं सर कि एक अलग मेथड आपको बताएंगे कि कैसे कैसे सॉल्व किया जाता है, क्या प्रोसेस है क्वेश्चन को सॉल्व करने का, अलग अलग प्रोसेस आपको बताएंगे हम, समझ गए? दूसरा बिल्कुल अलग तरह का है। हाँ <clears throat> हम क्या जानते हैं सर कि दो एंगल का सम अगर 90 डिग्री होता है, तो अगर दो एंगल का सम अगर 90 डिग्री होता है उसको बोला जाता है कॉम्प्लीमेंट्री, समझ गए? और दो एंगल का सम अगर 180 डिग्री होता है तो उसको बोला जाता है सप्लीमेंट्री। तो आप याद कैसे रखिए कि दो एंगल का सम अगर 90 डिग्री होता है, सी पहले आता है और 90 पहले आता है, तो दो एंगल का सम कितना होता है? कॉम्प्लीमेंट्री। अगर 90 डिग्री होता है तब, अगर 180 डिग्री होता है तो उसको क्या बोला जाता है? सप्लीमेंट्री बोला, बोला जाता है। हाँ, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल और सप्लीमेंट्री एंगल। तो देखिएगा दूसरा क्या बोल रखा है क्वेश्चन कि find the value of this this that. हाँ, तो देखिएगा कि कभी भी अगर ट्रिगोनोमेट्री का सम दिया हुआ, हाँ ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियो को क्या दे रखा है? सम दे रखा है, और इसका वैल्यू जानते भी नहीं है, पाई बाई इलेवन का वैल्यू क्या होगा पता नहीं, हाँ टू पाई बाई इलेवन क्या हो गया, फोर पाई बाई इलेवन क्या होगा, इसका वैल्यू हम क्या जानते नहीं है। तो देखिएगा कभी भी ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियो का अगर सम आप कर रहे हैं, क्या बोल रहे हैं कि ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियो को क्या कर रहे हैं आप, सम कर रहे हैं, और कोई भी दो एंगल का सम या तो 90 डिग्री हो जाए या 180 डिग्री हो जाए, या तो 90 डिग्री हो जाए या 180 डिग्री हो जाए, तब हम क्या करते थे, जो बड़ा वाला एंगल रहता है उसको छोटा वाला एंगल के और जिसका सम 90 डिग्री हुआ, देखिए कैसे करते हैं, आपको दिखाते हैं। हाँ, इसमें क्वेश्चन में देखिए क्या है कि यहाँ पाई बाई इलेवन है, यहाँ टू पाई बाई इलेवन है, यहाँ four pi by nine pi by ten pi by eleven. तो सोचिए कि ये एंगल, ये एंगल कितना है पाई बाई इलेवन, और ये वाला एंगल कितना है ये वाला एंगल कितना है? टेन पाई बाई इलेवन, और ये वाला एंगल कितना है? Pi by eleven. अच्छा, दोनों एंगल का सम कीजिए तो कितना आ जाएगा? 180 डिग्री आ जाएगा। कैसे? ये टेन पाई बाई इलेवन और ये pi by eleven, eleven eleven LCM आ गया, यहाँ से पाई वहाँ से ten pi, eleven pi by eleven, हाँ इलेवन पाई बाई इलेवन, तो इलेवन से इलेवन कट गया, पाई आ गया, समझ गए। तो दो एंगल का सम या तो 180 डिग्री आ जाए या 90 डिग्री आया, तब इस तरह का क्वेश्चन को कैसे बनाया जाता है वो सीखते हैं हम लोग। तो यहाँ बहुत अच्छे तरीके से दिख रहा कि यहाँ टेन पाई बाई इलेवन, यहाँ पाई बाई इलेवन, तो दोनों का सम हो जाए। यहाँ देखिए, यहाँ पर नाइन पाई बाई इलेवन और यहाँ से टू पाई बाई इलेवन, दोनों का सम वन एट्टी डिग्री। और यहाँ पर कितना है? फोर पाई बाई इलेवन और कहीं पे सेवन पाई बाई इलेवन होगा, हाँ यहीं पे होगा, हम गलती लिख दिए। यहाँ पर से एक एंगल सम करके कितना कर दीजिएगा, ten seven pi by eleven, समझ गए, इसको कर लीजिएगा। तो इसके साथ इसके, तो इसमें क्या रहता है कि, कि दो एंगल का सम या तो 180 डिग्री हो जाए या कितना हो जाए, 90 डिग्री हो जाए। तो बड़ा वाला एंगल को क्या करते हैं, छोटे वाले रिस्पेक्ट में क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं। तब देखिए क्या होता है। दूसरा, जैसे कि इसके साथ कौन बड़ा है, इसके साथ 180 डिग्री बनाया तो बड़ा कौन है, ये वाला, तो इसको रेड्यूज करेंगे। इसको क्या करेंगे बेटा, रेड्यूज करेंगे। अच्छा, ये किसके साथ सप्लीमेंट्री बनाया, इसके साथ बड़ा ये वाला है। ये किसके साथ सप्लीमेंट्री बनाया, इसके साथ, तो बड़ा कौन है, ये वाला, तो इसको रिड्यूज करेंगे। वो समझिएगा कैसे रिड्यूज करते हैं, समझ गए। दूसरा तो समझिएगा कि ये इसके साथ किया तो इसको छोटा वाला को एज it is रहने देंगे, ये इसके साथ किया तो इसको एज it is रहने देंगे, ये इसके साथ किया तो इसको एज it is रह जाएंगे। तीन तीन का पेयर बन गया तो तीन को ऐसे ही रहने देगा, तीन को क्या करेंगे, इसी के रिस्पेक्ट में क्या करेंगे, रिड्यूज करेंगे। देखते हैं कैसे करते हैं। ये तो छोटा वाला एंगल है हमारा जो सप्लीमेंट्री बना रहा है, ये pi by eleven plus ten two pi by eleven, फिर कितना है? Tan four pi by eleven. अब देखिए इसके बाद कितना है, tan seven pi by eleven, समझ गए, टेन सेवन पाई बाई क्या है, इलेवन है। तो ये इसके साथ तो मिलकर 180 डिग्री बना रहा था, इसके साथ मिलकर 180 डिग्री बना रहा था, तो बड़ा वाला को क्या करेंगे, रिड्यूज करेंगे। कैसे करेंगे रिड्यूज, वो समझिएगा कि दोनों का सम कितना हुआ है, दोनों का सम कितना हुआ है, दोनों का सम 180 डिग्री, तो यहां पर 180 डिग्री लिख दीजिए। अब माइनस छोटा वाला फोर पाई बाई इलेवन, छोटा वाला कर लेते हैं, समझ गए बात को। तो देखिए सब्ट्रैक्ट कीजिएगा तो यहाँ पर सेवन पाई बाई इलेवन आएगा, जैसे इलेवन एलसीएम लिए तो eleven pi minus four pi, seven pi by eleven ही लिखा हुआ है। तो क्या किए कि दो एंगल का सम या तो 180 डिग्री हो या 90 डिग्री हो, तो यहाँ पर दो एंगल का सम कितना हो रहा था, 180 डिग्री हो रहा था, तो बड़ा वाला क्या किए, 180 डिग्री माइनस छोटा वाला कर लिए, हाँ तो सेवन पाई बाई इलेवन लिखा हुआ। अब देखिए इसके बाद क्या है, four pi seven pi nine pi, ये किसके साथ बनाया है, टू पाई के साथ बनाया है, तो इसको क्या करेंगे, रिड्यूज करेंगे। कैसे देखिएगा, tan माइनस छोटा वाला। मन की आंखों से देखिएगा तो नाइन पाई बाई इलेवन ही लिखा हुआ है, इलेवन एलसीएम ले लिए माइनस टू, और ये दस किसके साथ बनाया है, पाई बाई इलेवन के साथ, तो क्या लिखेंगे tan pi minus pi by क्या कर लेंगे, इलेवन छोटा वाला कर लेंगे। जो जिसके साथ बनाया है सम अगर 180 डिग्री हुआ तो 180 डिग्री माइनस छोटा वाला, अगर सम 90 होता तो 90 माइनस छोटा वाला एंगल करते हैं, समझ गए। तो अब देखिए यहां पर से क्या होता है, ये हमारा कितना है टेन पाई बाई इलेवन, यहां पर कितना है tan two pi by eleven, यहां पर कितना है tan four pi by eleven. अब देखिए यहां पर कितना हो गया, ये पाई माइनस थीटा है, तो क्या है देखिए कि pi minus theta, pi minus theta second quadrant, second quadrant में टेन क्या होता है निगेटिव होता है, तो सबसे पहले निगेटिव लगाएंगे। और 180 डिग्री पर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो चेंज नहीं होता है, कितना आ जाएगा minus tan four pi by eleven, समझ गए। 180 डिग्री माइनस थीटा, तो 180 डिग्री माइनस थीटा क्या हुआ सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट में निगेटिव और 180 पे चेंज नहीं होता और थीटा का स्थान पर फोर पाई बाई इलेवन। यहाँ पर देखिए इसी तरह यहाँ पर कितना आ जाएगा minus tan two pi by eleven, इसी तरह यहाँ पर कितना आ जाएगा minus tan pi by eleven. तो देखिए ये इससे कट गया, ये इसके साथ कैंसिल हो गया और ये इसके साथ कैंसिल हो गया, आंसर हमारा कितना मिल गया जीरो। आ गया होगा उम्मीद सर। प्रोसेस क्या बताएं कि अगर ट्रिग्नोमेट्रिक सीरीज का क्या है सम है, चाहे साइन में हो कॉस में हो टेन किसी में भी हो सकता है, समझ गए। तो या तो दो एंगल का सम 90 डिग्री हो जाए या 180 डिग्री हो जाए, तो जिसके साथ 180 डिग्री बना रहा तो जो उसमें बड़ा है तो जितना सम हुआ उसी में से छोटा वाला को क्या करेंगे सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। ये हमारा प्रोसेस हुआ बनाने का, समझ गए। और माइनस करने पर वही चीज़ लिखाता है। अब हम बनाते हैं सर, अ, तीसरा नंबर, हाँ देखते हैं तीसरा नंबर क्या है। सर तीसरा कितना है कि find the value of this, ये sine square pi by eighteen, sine square pi by nine, sine square seven pi by nine, sine square four pi by nine. तो देखते हैं कोई पैटर्न मिलता है। यहाँ पर कितना है फोर पाई बाई नाइन और यहाँ पर कितना है पाई बाई एटीन, समझ गए। तो अब देखिए दोनों को क्या करते हैं एंगल को ऐड करते हैं, देखिए क्या होता है। हाँ क्या है four pi by nine और इसका एंगल कितना है बेटा, पाई बाई एटीन। कितना करते हैं, पाई बाई एटीन। आप मन ही मन कर लें, हाँ, आप इतना लिखने की जरूरत नहीं, हम तो समझाने के लिए ऐसा कर रहे हैं क्योंकि ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं, पता नहीं किसको समझ में आए किसको ना समझ में आए, समझ गए। तो यहाँ पर देखिए कि पाई बाई नाइन और फोर पाई बाई नाइन, यहाँ पर पाई बाई एटीन, अगर दोनों का एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, अट्ठारह दोनों का। तो यहाँ पर से तो पाई आ जाएगा और यहाँ पर से कितना होगा, टू टाइम्स मतलब में अठारह आएगा, तो यहाँ पर एट पाई हो जाएगा। तो कितना आ जाएगा देखिए एलसीएम, यहाँ पर कितना आ गया एलसीएम एटीन आ गया, तो यहाँ पर आ जाएगा एट पाई और यहाँ पर आ जाएगा पाई, मतलब कितना आ गया नाइन पाई बाई एटीन। अगर दोनों को कैंसिल कर देंगे तो कितना आ जाएगा पाई बाई टू, मतलब कि इस एंगल का सम और इस एंगल का सम कितना हो गया 90 डिग्री। मतलब ये इसके साथ कितना बना लिया, कॉम्प्लीमेंट्री बना लिया। तो इन दोनों में बड़ा कौन है, ये वाला बड़ा है, तो इसको क्या लिखेंगे, दोनों का सम कितना हुआ 90 डिग्री, कितना करेंगे 90 माइनस छोटा वाला एंगल, समझ गए। इन दोनों में देखते हैं कितना, इन दोनों तो नाइन नाइन है, नाइन नाइन नहीं होगा, कुछ गड़बड़ है, यहाँ पर 18 ही होगा शायद, सेवन पाई बाई साइन, हाँ सेवन पाई बाई एटीन ही है, हाँ यहाँ पर एटीन है, एटीन। अब देखते हैं इन दोनों कितना है, seven pi by eighteen, pi by nine, तो इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो अठारह आएगा, तो ये दो मरतबे तो यहाँ पर टू पाई हो जाएगा और यहाँ पर सेवन पाई, यहाँ पर भी कितना रहा पाई बाई टू आ रहा, तो ये वाला बड़ा है तो इसके साथ रिड्यूस कर लेंगे, देखते हैं कैसे बनाते हैं, हाँ समझिएगा अच्छा तरीका से। क्या ये बहुत इंपॉर्टेंट बात चीज़ बता रहे हैं, समझ गए आपको। तो यहाँ पर से कितना आ जाएगा, ये किसके साथ बनाया बेटा, इसके साथ बनाया है, तो इसको कुछ नहीं करेंगे क्योंकि ये छोटा वाला है, ये इसके साथ बनाया तो ये वाला छोटा है, समझ गए। तो यहाँ पर देखिए कितना लिख देंगे, sine square pi by eighteen plus sine square pi by nine plus sine square, ये जो सेवन पाई बाई एटीन है इसके साथ क्या बनाया है, कॉम्प्लीमेंट्री बनाया है, मतलब कि 90 डिग्री बनाया है, तो 90 माइनस छोटा, उसमें कितना बना रहा था 180 डिग्री, तो 180 डिग्री माइनस छोट-, छोटा वाला, इसमें बना रहा 90 डिग्री, तो 90 डिग्री माइनस छोटा, तो कितना कर लेंगे seven pi by, sorry pi by two minus छोटा वाला, छोटा कितना है पाई बाई नाइन, देखिए उतना ही आएगा, इसका एलसीएम कितना आएगा अठारह, तो ये आएगा नौ मर्त में तो नाइन पाई और दो मर्त माइनस टू पाई, तो कितना आएगा सेवन पाई बाई एटीन है। तो वही चीज़ जो लिखा रहता है वही रहता है, एक प्रोसेस है सॉल्व करने का, समझ गए। यहाँ पर कितना आ जाएगा बेटा साइन स्क्वायर, ये किसके साथ बनाया है पाई बाई एटीन के साथ बनाया है, तो कितना आ जाएगा pi by two माइनस छोटा वाला कितना है पाई बाई एटीन, तो एलसीएम एटीन हो जाएगा, तो यहाँ nine pi minus pi eight pi by कितना आ जाएगा एटीन, तो यहाँ nine pi minus pi eight pi कितना आ रहा अठारह, तो यहाँ पर आ जाएगा nine pi minus pi eight pi by eighteen, हाँ तो फोर पाई बाई नाइन आ ही जा रहा। हाँ जैसे एट पाई बाई कितना हो गया एटीन, तो कान दिन कितना चार मरतबे में नौ मरतबे में वही फोर पाई बाई नाइन आ रहा, समझ गए। अब देखिए इससे फायदा क्या होता है कि यहाँ पर तो ये बन गया sine square pi by eighteen plus यहाँ पर कितना बन गया sine square pi by nine plus यहाँ पर स्क्वायर भूल जाओ, स्क्वायर तो बाद में कर लेंगे। हाँ कितना है sine ninety minus theta, ninety minus theta, तो साइन नाइन्टी माइनस थीटा कितना हो जाएगा फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारा पॉजिटिव, नाइन्टी पे क्या बदल जाता है तो कितना हो जाएगा कॉस, साइन का हो गया कॉस, स्क्वायर का स्क्वायर रहने देंगे और पाई बाई कितना हो जाएगा नाइन प्लस ये वाला भी इसी तरह क्या हो जाएगा cos square pi by eighteen. तो अब देखिए कितना हो जाएगा ये sine square pi by eighteen और यहाँ पर ले लें cos square pi by eighteen, इन दोनों के साथ एक साथ कर दें क्योंकि दोनों फार्मूला पे आ जा रहा है। इसी तरह कितना हो जाएगा sine square pi by nine, अब प्लस कितना आ जाएगा cos square pi by nine, और दोनों का सम कितना हो गया वन प्लस वन, और आंसर हमारा कितना हो गया टू। उम्मीद कर रहे होंगे सर आपको अच्छे तरीका से समझ में आ रहा होगा, समझ गए बात। तो ये हमारा हो गया तीसरा का आंसर। अब समझते हैं कि इसका आंसर कितना होता है चौथा का, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझते हैं इस बात को। हाँ अब देखिए क्या है चौथा में कि find the value of this this this, ये trigonometry का सीरीज रखा है। यहाँ देखिए ये कितना है कि साइन स्क्वायर कितना है 90 डिग्री, तो साइन 90 का वैल्यू वन होता है, वन का स्क्वायर वन ही होगा, समझ गए। तो ये बिल्कुल इसको साइड कर दीजिए, ये तो वन के बराबर है, समझ गए। हमारा क्वेश्चन मेन फोकस यही तक रहना चाहिए कि कितना है पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस इसी तरह चल रहा होगा। इससे पहले कितना होगा अस्सी पचहत्तर सत्तर इस तरह चल रहा होगा। तो देखते हैं कि एंगल किसका किसका सम क्या होता है, समझ गए बात को, किसका किसका सम क्या होता है वो देखते हैं हम लोग बातें। तब बहुत गौर से समझिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, समझ गए। ये कितना है साइन स्क्वायर पाँच, ये तो गया सर चला गया, क्यों? क्योंकि इसका एग्जैक्ट वैल्यू क्या हो रहा है वन हो जा रहा, समझ गए। यहाँ से ध्यान देखिएगा कितना है साइन स्क्वायर पाँच, ये दस, ये पंद्रह। आप मिलाइएगा सर कि ये पाँच डिग्री और ये पचासी डिग्री, दोनों का एंगल का सम कितना है नब्बे डिग्री। हाँ तो ये हमारा प्रोसेस पे आ गया। फिर देखिए यहाँ पर ये हमारा कितना है दस डिग्री, यहाँ पर मन की आंखों से देखिएगा तो यहाँ पर अस्सी डिग्री होगा।
समझ गए? तो उसके साथ नब्बे बना लिया। यहाँ पर पंद्रह डिग्री है तो यहाँ पर कितना होगा, एक पचहत्तर होगा, उसके साथ बना लेगा। फिर ये आगे ये बीस जाएगा तो उस तरफ से कितना आएगा, सत्तर आएगा। पच्चीस गया तो पैंसठ आया, तीस गया तो साठ आया, पैंतीस गया तो पचपन आया, चालीस गया तो पचास आया, पैंतालीस गया, पैंतालीस तो इकलौता है। समझते हैं क्या होता है, हाँ सारी चीज़ें समझते हैं कि कैसे कैसे लिखा हुआ वो लिख लेते हैं। कितना लिखा हुआ है, sine square five degree plus sine square दस डिग्री प्लस साइन स्क्वायर पंद्रह डिग्री, हाँ तीन इधर से लिए तीन उस तरफ से लिखते हैं, plus dot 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 plus sine square पचहत्तर डिग्री प्लस साइन स्क्वायर अस्सी डिग्री प्लस साइन स्क्वायर पचासी डिग्री, और ये प्लस वन का सीधा क्या कर लेते हैं, स्क्वायर ही कर लेते हैं। हाँ ये साइन नब्बे का स्क्वायर ही कर लिए। तो अब देखिए क्या कर लेते हैं, इसको इसको क्या कर लेते हैं, इसके साथ कर लेते हैं। तो देखिए ये पाँच है, हाँ ये कितना है, पचासी है, तो ब्रेक किसको करेंगे, कितना, इन दोनों का सम कितना हो रहा, नब्बे डिग्री, तो इसको लिखेंगे क्या, नब्बे माइनस पाँच, पचासी कितना लिखेंगे, नब्बे माइनस पाँच, ये अस्सी इसके साथ बना रहा था, बड़ा ये है तो लिखेंगे नब्बे माइनस दस, ये पचहत्तर है, ये पंद्रह है तो इसके साथ बना रहे थे इसको लिखेंगे नब्बे माइनस पंद्रह, समझ गए। तो कितना आ जाएगा, साइन स्क्वायर पंद्रह डिग्री प्लस साइन स्क्वायर दस डिग्री प्लस साइन स्क्वायर पंद्रह degree plus dot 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 plus, ये पचहत्तर मिल गया यहाँ पर रास्ते में, तो कितना आ गया, साइन स्क्वायर नब्बे माइनस पंद्रह, नब्बे माइनस कितना कर लिए, पंद्रह। इसी तरह अस्सी को क्या कर लिए, नब्बे माइनस दस, और पचासी को कितना कर लिए, नब्बे माइनस पाँच, और ये प्लस वन, समझ गए। तो अब देखिए यहाँ पर कितना आ गया कि साइन स्क्वायर पंद्रह डिग्री प्लस साइन स्क्वायर दस डिग्री प्लस साइन स्क्वायर पंद्रह डिग्री, समझ गए, प्लस डॉट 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 और प्लस, हम्म ये जो साइन स्क्वायर नब्बे माइनस पाँच है, हाँ नब्बे माइनस सॉरी पंद्रह है, नब्बे माइनस पंद्रह डिग्री यहाँ पे, नब्बे माइनस पंद्रह, तो नब्बे माइनस पंद्रह फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सब पॉजिटिव नब्बे पर बदलता है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, कॉस स्क्वायर पंद्रह डिग्री, हम्म कॉस स्क्वायर पंद्रह डिग्री, यहाँ पर कितना आ जाएगा, कॉस स्क्वायर दस डिग्री, यहाँ पर कितना आ जाएगा, कॉस स्क्वायर पाँच डिग्री, और यहाँ पर कितना बना लेगा, प्लस वन। तो देख रहे हैं कि ये पंद्रह साइन स्क्वायर पंद्रह, तो पहला में साइन स्क्वायर पाँच ये पाँच है ना पहला सर, गलती लिखा गया, हाँ ये पाँच है हमारा, हाँ यहाँ पर भी पाँच होगा। तो यहाँ पर देखिए साइन स्क्वायर पाँच कॉस स्क्वायर पाँच, इसके रिस्पेक्ट में वन मिल गया, हाँ मतलब कि इस तरफ से पाँच गया, उधर से पचासी आया, पचासी वाला ही तो पाँच बना, कॉस स्क्वायर पाँच, ये वन। एक दस गया, उधर से अस्सी आया तब नब्बे बना, तो उसके लिए वन। एक इधर से पंद्रह गया, उस, उस तरफ से पचहत्तर आया तब वन। सोचिए इसी तरफ से क्या गया होगा, इस तरफ से बीस गया होगा और उस तरफ से सत्तर आया होगा, उसके लिए वन। समझ गए? अच्छा बीस गया सत्तर, इस तरफ से पच्चीस गया और उस तरफ से पैंसठ आया होगा तब नब्बे बना होगा, उसके लिए वन। हाँ ये पाँच गया, ये दस गया, ये पंद्रह गया इस तरफ से, ये बीस गया, ये पच्चीस गया। अब और कितना जाएगा, इस तरफ से तीस जाएगा तो उस तरफ से साठ आएगा तब वन। इस तरफ से पैंतीस गया होगा और उस तरफ से पचपन आया होगा तब वन। कितना फिर भूल गए, पाँच दस पंद्रह बीस, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस पैंतीस, इस तरफ से चालीस गया होगा, उस तरफ से पचास आया होगा तब वन। अब सोचिए कि इस तरफ से पैंतालीस गया होगा, इस तरफ से पैंतालीस गया होगा और उस तरफ से पैंतालीस आया होगा, नहीं पैंतालीस तो कहीं एक ही बार मिला होगा ना, तो पैंतालीस किसी के साथ कॉम्प्लीमेंट्री नहीं बनाएगा, समझ रहे बात। जैसे पाँच पचासी के साथ कॉम्प्लीमेंट्री बना लिया तब वन, दस अस्सी के साथ बना लिया तब वन, जब पंद्रह पचहत्तर के साथ बना लिया, बीस सत्तर के साथ बना लिया, पच्चीस पैंसठ के साथ बना लिया, तीस साठ के साथ बना लिया, पैंतीस पचपन के साथ बना लिया, चालीस पचास के साथ बना लिया होगा, पैंतालीस तो एक ही रहा होगा ना, तो बीच में कहीं पर साइन स्क्वायर पैंतालीस मिला होगा तो कितना जाएगा उसके लिए वन बाई रूट टू का कितना हो गया होल स्क्वायर, क्योंकि साइन पैंतालीस वन बाई रूट टू और उसका होल स्क्वायर और ये वाला प्लस वन। तो हमारा वन कितना आ गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नाइन, और ये कितना बन जाएगा वन बाई टू, हमारा कितना हो गया साढ़े नौ, साढ़े नौ का कितना लिख सकते हैं, नौ अट्ठारह बटा दो नौ, तो उन्नीस बटा दो हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, उन्नीस बटा दो, सही है सर, हाँ उन्नीस बटा दो हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। समझ गए सर कैसे किए, फिर से सारी प्रोसेस बता देते हैं कि दो एंगल का सम या तो कॉम्प्लीमेंट्री या सप्लीमेंट्री, तो जो ब-, जिसके साथ बनाता है, जिसके साथ कॉम्प्लीमेंट्री बनाता है या जिसके साथ कॉम्प्लीमेंट्री बनाता है, तो जो बड़ा वाला एंगल रहता है उसको रिड्यूस कर देते हैं छोटे वाले के रिस्पेक्ट में। अगर दो एंगल का सम नब्बे हो रहा तो नब्बे माइनस छोटा वाला एंगल, या दो एंगल का सम वन एट्टी डिग्री हो रहा तो वन एट्टी डिग्री माइनस छोटा वाला एंगल। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा सर, नोट कर लिए होंगे। हम आगे बढ़ते हैं। हाँ।
हाँ देखिए ये तीन क्वेश्चन करते हैं सर जी। हाँ आ, तीन क्वेश्चन करते हैं। क्या बोल रखा है पहला क्वेश्चन कि find the value of this this this. तो हम क्या बोले थे कि कभी एक चीज़ का सीरीज रहे तो क्या सीखते हैं कि या तो सम करके या सब्ट्रैक्ट करके कैसे भी करके 180 और 90 का रिलेशन अगर बनता है तब कैसे क्वेश्चन बनाया जाता है। तो ये कॉस 300 इसका तो डायरेक्ट वैल्यू ही जानते हैं हम लोग। हाँ कॉस 300 का क्या करते हैं, वैल्यू ही जानते हैं। अब देखिए ये कॉस 24 है, ये कॉस 55 है, ये कॉस 125 का वैल्यू निकाल नहीं सकते हैं, समझ गए। अब देखिए इसको ऐसे लिख सकते हैं 180 डिग्री माइनस 55 डिग्री, मतलब 180 का रिलेशन बन गया, समझ गए। इसको इसको सम करने पर 180 आ रहा, इन दोनों को सम करने पर 180, इसी तरह इन दोनों का सब्ट्रैक्ट करने पर 180 आ रहा, हाँ इन दोनों का ऐड पे 180 आ रहा, इन दोनों के सब्ट्रैक्ट पे 180 आ रहा, 180 का रिलेशन तो बन रहा ना, समझ गए। तब देखिए पहला कैसे बनाते हैं, पहला कैसे बनाते हैं कि कॉस 24 को कॉस 24 ही रहने दिए, कॉस 55 को कॉस 55 ही रहने दिए, इसको कितना कर दिए कॉस 180 डिग्री और माइनस 55 डिग्री, क्योंकि इन दोनों का सम 180 डिग्री हो रहा था, इन दोनों का सम तो बड़ा वाला को क्या कहें छोटा के रिस्पेक्ट में, और कॉस 204 को कितना लिख दिए 180 डिग्री प्लस 24 डिग्री, समझ गए। मतलब 180 के आसपास ब्रेक तो हो रहा था, और कॉस 300 को क्या लिख दिए 360 डिग्री माइनस 60 डिग्री, समझ गए। अब सारा हो गया। हाँ यहाँ पर कितना हो गया कॉस 24 डिग्री प्लस कॉस 55 डिग्री, यहाँ पर कितना आ गया 180 degree minus theta, second quadrant, second quadrant में ये निगेटिव होता है, 180 पे चेंज नहीं होता है। ये भी इसी तरह हो गया 180 degree plus theta, third quadrant, third quadrant में कॉस निगेटिव 180 पे चेंज नहीं होता है, इसको क्या कर देंगे कॉस 24 डिग्री, और यहाँ पर कितना आ जाएगा 360 degree minus theta, fourth quadrant, fourth quadrant में कॉस क्या होता है पॉजिटिव होता है, 360 पे नहीं बदलता, कितना आ जाएगा कॉस 60 डिग्री। तो ये तो इससे कैंसिल हो गया, ये इससे कैंसिल हो गया, सिंपल बच गया क्या कॉस 60, और कॉस 60 का वैल्यू कितना होता है वन बाई टू, यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, समझ गए। अब बनाते हैं सेकेंड, हाँ अब बनाते हैं कौन सा सेकेंड, यही बनाते हैं, इसको मिटा देते हैं, हाँ जगह थोड़ा कम है।
सेकेंड देखिए कैसे होगा कि इसमें देखिए कोई एक सीरीज नहीं चल रहा, हाँ कोई सीरीज नहीं चल रहा है, ये अलग अलग वैल्यू निकालने सिखाए हैं। जैसे डायरेक्ट ये तो बहुत आसान है, हाँ ये तो बहुत आसान है। दूसरा देखिएगा कितना इसको डायरेक्ट कर सकते हैं हम लोग, हाँ इसको डायरेक्ट कर सकते हैं क्योंकि ये किसी एक चीज़ का, जैसे इसमें कॉस कॉस था, किसी में साइन साइन था, किसी में टेन टेन था, तो इसमें क्या है तो सीधा सीधी वैल्यू निकालना है। जैसे इसको क्या लिख सकते हैं, इसको टेन बारह पाई माइनस पाई बाई कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। यहाँ पर तो ये कितना आ जाएगा, माइनस टू साइन, ये टू पाई बाई थ्री लिखा हुआ है, ये कितना लिखा हुआ है, टू पाई बाई थ्री, हाँ दो मर्त में। यहाँ पर कितना आ जाएगा, माइनस थ्री बाई फोर, ये कोसेक का स्क्वायर पाई बाई फोर, तो पाई बाई फोर कितना हो जाता है, पैंतालीस डिग्री, एक सौ अस्सी बटा चार कितना हो गया पैंतालीस, और कोसेक पैंतालीस डिग्री कितना होता है, रूट टू, हम्म कितना हो जाएगा रूट टू, एक मिनट सर। हाँ तो आपको क्या बता रहे थे कि कोसेक पाई कितना होता है, आ, कोसेक पाई 45 डिग्री, तो साइन 45 कितना होता है वन बाई रूट टू, तो ये कितना हो जाएगा रूट टू, तो ये कोसेक पैंतालीस रूट टू, तो यहाँ पर थ्री बाई फोर था, ये रूट टू का पावर कितना हो जाएगा, टू चढ़ जाएगा, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, इसको भी ब्रेक कर लें, कितना फोर कॉस स्क्वायर, इसको लिख लेते हैं eighteen pi minus pi divided by कितना कर लेते हैं, सिक्स कर लेते हैं, हाँ इसी को सॉल्व कर लेंगे बस। हाँ तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, हम लोग लिख सकते हैं टेन, अलग अलग करेंगे कितना आ जाएगा, four pi minus pi by three, यहाँ पर कितना आ जाता है, ये देखिए कितना है कि ये मन की आंखों से देखिएगा तो 180 अगर कीजिएगा तो 60 मर्त में 120 है, ये 120 है, तो इसको क्या लिख सकते हैं, टू साइन नब्बे डिग्री प्लस तीस डिग्री, हाँ जो छोटा रहता है वो छोटा में ही कर लेते हैं, क्या 120 डिग्री है तो 90 प्लस तीस कर लिए, ये minus three by four into कितना बन जाएगा, ये टू बन जाएगा, प्लस फोर कॉस स्क्वायर ये कितना आ जाएगा थ्री पाई और माइनस पाई बाई सिक्स बन जाएगा। इस तरफ कर लेते हैं सॉल्व इसको, तो कितना आ जाएगा यहाँ से कितना आ जाएगा सर, यहाँ पर कितना है फोर पाई, तो यहाँ पर कितना है, ये हो गया 360 डिग्री, ये 360 डिग्री, फोर इवन पाई का मतलब 360 डिग्री, 360 डिग्री माइनस थीटा, समझ रहे बात को, 360 डिग्री माइनस थीटा, तो 360 minus theta fourth quadrant, fourth quadrant में टेन क्या होगा, निगेटिव होगा, तो निगेटिव लगेगा और पाई पे चेंज नहीं होगा, तो क्या आएगा minus ten pi by three. यहां पर कितना आ जाएगा 90 degree plus theta, second quadrant, second quadrant में साइन पॉजिटिव होगा और 90 पे बदल जाएगा, तो मतलब क्या माइनस टू को टू, यहाँ पर कितना बन जाएगा ये कॉस 30 डिग्री बन जाएगा, कितना बन जाएगा कॉस 30, और यहाँ पर तो ये दो मर्त में कट गया, तो आ जाएगा कितना माइनस थ्री बाई टू, और ये कितना बन जाएगा प्लस फोर कॉस स्क्वायर, ये देखिए कितना है थ्री पाई है, तो थ्री पाई का मतलब कितना है ऑड पाई, ऑड पाई का मतलब कितना बताए थे कि 180 डिग्री, ऑड पाई का मतलब कितना बताए थे 180 डिग्री, तो 180 डिग्री माइनस थीटा मतलब कि सेकेंड क्वाड्रेंट, 180 डिग्री माइनस थीटा का मतलब कितना हो गया सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस निगेटिव होगा तो निगेटिव साइन लेगा, समझ रहे हैं निगेटिव। लेकिन आप ध्यान दीजिए ये तो स्क्वायर है, निगेटिव को ये भी क्या बना देगा पॉजिटिव बना देगा, ये निगेटिव को भी क्या करेगा ये पॉजिटिव बना कर रख देगा, समझ गए। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा माइनस थ्री बाई टू हो गया था ना इसका, अब इसमें लिख देते हैं प्लस फोर, हाँ यहाँ पर कितना आ जाता है ध्यान से देखिएगा 180 degree minus theta, second quadrant, second quadrant में निगेटिव 180 पे नहीं बदलेगा, तो सिंपल कितना रह जाएगा कि cos square pi by six, और निगेटिव को क्या कर देगा स्क्वायर को पॉजिटिव ही बना देगा, तो जो साइन रहेगा एज it is वही रह जाएगा। समझ गए ये बात को यहाँ पर कि निगेटिव साइन तो होता लेकिन इसका स्क्वायर क्या कारण क्या हो गया ये हो गया, समझ गए। तो अब इसी को सॉल्व कर देंगे, एक सौ अस्सी बाई तीन साठ डिग्री, तो साइन साठ कितना होता है माइनस रूट थ्री आ जाएगा ये, हाँ, और ये टू और कॉस तीस कितना होता है रूट थ्री बाई टू, हाँ ये तो माइनस थ्री बाई टू है ही है, प्लस फोर और कॉस स्क्वायर कॉस तीस degree root three by two, root three by two, तो रूट थ्री बाई टू का क्या हो जाएगा ये होल स्क्वायर बन जाएगा। तो यहाँ से कितना आ गया माइनस रूट थ्री, ये दो से दो कट गया, माइनस रूट थ्री माइनस तीन बटा दो, और ये आ गया प्लस फोर और थ्री बाई फोर बन जाएगा, तो ये से ये कट गया, कितना आ गया, minus two root three, minus two root three और माइनस थ्री बाई टू और कितना आ गया प्लस थ्री, तो प्लस थ्री और minus three by two, three by two आ जाएगा, माइनस टू रूट थ्री और प्लस थ्री बाई टू, इन दोनों का, हाँ तो कितना आ जाएगा आंसर, यही लिख देते हैं three by two minus two root three. यहीं पर चाहें तो आप आंसर छोड़ सकते हैं, समझ गए। तो ये हमारा हो गया दूसरा, समझ गए। अब और आगे लिखते हैं, हाँ तीसरा बनाते हैं। तीसरा तो बहुत आसान है सर, एक बार जरूर आप अटेम्प्ट लीजिएगा, समझ रहे बात को, एक बार जरूर आप अटेम्प्ट लीजिएगा। तीसरा देखिए ना, ये इसके साथ 180 बना रहा, ये इसके साथ 180 बना रहा, इसी तरह यहाँ पर 150 होगा, समझ गए बात। तो, तो कितना आ जाएगा, कॉस 10 डिग्री प्लस कॉस 20 डिग्री प्लस कॉस 30 degree plus dot dot dot, कहीं ना कहीं पे 150 लिखा हुआ होगा तो उसको क्या लिख लेंगे, कॉस 180 डिग्री माइनस 30 डिग्री। जैसे ये 20 के साथ बना रहा था कितना लिख देते हैं, कॉस 180 डिग्री माइनस 20 डिग्री, इसको क्या लिख देंगे, कॉस 180 डिग्री माइनस 10 डिग्री। तो देखिए कितना हो जाएगा, कॉस 10 कॉस 20 डिग्री प्लस कॉस 30 degree plus cos dot dot, ये कितना हो जाएगा 180 degree minus theta, second quadrant, second quadrant में क्या होगा, निगेटिव होगा, कॉस निगेटिव हो जाएगा, 180 पर नहीं बदलेगा, माइनस कॉस 30, फिर माइनस कॉस 20 हो जाएगा, ये इसी तरह माइनस कॉस क्या हो जाएगा 10, तो सारा कैंसिल हो जाएगा। इसी तरह और आगे आने वाला कैंसिल हो जाएगा और सब क्या मिलकर बन जाएगा, जीरो बन जाएगा। तो ये हमारा आंसर हो गया। हाँ तो आप नोट कीजिए और नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम लोग। हाँ देखिए सर, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझते हैं इसका कॉन्सेप्ट क्या क्या है। हाँ इसका कॉन्सेप्ट क्या है, हम्म, इसका कॉन्सेप्ट क्या है। तो हम लोग पहला बनाते हैं, हम लोग देखते हैं पहला क्या है। क्या है कि टेन थीटा बराबर माइनस फोर बाई थ्री है तो साइन थीटा पूछा है। तो देखिए सबसे पहले गलत बनाते हैं कैसे कि टेन थीटा बराबर माइनस फोर बाई थ्री तो साइन थीटा का वैल्यू क्या आएगा। तो हम बताए थे कि आपको इससे पहले कि tan theta minus four by three होने का मतलब क्या हुआ कि परपेंडिकुलर बाई क्या हो गया बेस। तो इसमें पी तो हमारा कितना हो गया बेटा, पी हमारा हो गया चार और बेस कितना हो गया थ्री। तो बोले थे जो निगेटिव होता है वो क्वाड्रेंट के कारण होता है। निगेटिव जो होता है वो क्या होता है, क्वाड्रेंट के कारण होता है। निगेटिव किसके कारण होता है, क्वाड्रेंट के कारण होता है, समझ गए। तो अब क्वाड्रेंट तो फिक्स किया नहीं कि किस क्वाड्रेंट में है, तो जब तक क्वाड्रेंट फिक्स नहीं किया करता तो हम लोग मानते हैं जीरो से टू पाई के बीच में, हाँ क्योंकि ये वाला सर्कल एक सर्कल कितना होता है, जीरो और टू पाई के बीच में होता है।
तो टेन थीटा निगेटिव कहाँ कहाँ हो सकता है? एक तो सेकेंड क्वाड्रेंट में निगेटिव हो, क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारा पॉजिटिव और थर्ड क्वाड्रेंट में टेन कोट पॉजिटिव, तो मतलब जो थीटा लाई कर रहा होगा या तो सेकेंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा होगा या तो फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई कर रहा होगा, या तो सेकेंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा होगा या तो फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई कर रहा होगा थीटा, क्योंकि थीटा तो हमारा फिक्स किया नहीं, तो थीटा सेकेंड में भी हो सकता है और फोर्थ में भी हो सकता है, समझ गए बात को। और फर्स्ट और थर्ड में तो रह ही नहीं सकता, क्योंकि फर्स्ट और थर्ड में अगर एंगल रहेगा तो हमारा टेन थीटा पॉजिटिव होगा। तो करते हैं तो हमारा कितना आ जाएगा, पी बराबर इतना, बी बराबर इतना, तो एच बराबर कितना हो जाएगा, under root P square plus B square. बोले तो सोलह प्लस नौ मतलब कि एच का वैल्यू कितना आ गया, पाँच। तो हमारा साइन थीटा बराबर कितना हो गया, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, बोले तो चार बटा पाँच, ये आ गया हमारा। और चार बटा पाँच को क्या हो जाएगा, चार बटा पाँच पट नोट माइनस चार बटा पाँच, आप लोग इसमें लगा लीजिएगा, लेकिन गलत है, हमारा आंसर ये होगा माइनस चार बटा पाँच और चार बटा पाँच। कैसे वो समझिएगा बात को, हाँ कैसे वो हम लोग समझते हैं कैसे। कैसे क्या बेटा कि ये जो चार बटा पाँच है साइन थीटा, जब सोचिए कि टेन थीटा इक्वल टू कितना है माइनस चार बटा तीन, तो ये तो या तो सेकेंड क्वाड्रेंट में भी हो सकता है या फोर्थ क्वाड्रेंट में भी हो सकता है। सोचिए जब थीटा, क्योंकि सेकेंड क्वाड्रेंट में भी टेन थीटा निगेटिव और फोर्थ क्वाड्रेंट में भी टेन थीटा क्या होगा, निगेटिव होगा। सोचिए जब थीटा जिस वक्त हमारा सेकेंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा होगा उस वक्त चार बटा पाँच आंसर होगा, पॉजिटिव के साथ होगा। जिस वक्त टेन थीटा सेकेंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा होगा तब तो चार बटा पाँच हो जाएगा, उस वक्त साइन थीटा पॉजिटिव हो रहा होगा। सोचो कि जिस वक्त थीटा फोर्थ क्वाड्रेंट, दोनों संभावना है कि टेन थीटा सेकेंड क्वाड्रेंट में भी हो सकता है, टेन थीटा फोर्थ क्वाड्रेंट में भी हो सकता है। तो जिस वक्त टेन थीटा फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा उस वक्त इसका वैल्यू हो जाएगा माइनस चार बटा पाँच। समझ गए बात को कि थीटा का नेगेटिव होने का मतलब क्या हुआ टेन थीटा का, कि सेकेंड क्वाड्रेंट और फोर्थ क्वाड्रेंट। तो जिस वक्त थीटा सेकेंड क्वाड्रेंट में हो रहा होगा उस वक्त साइन थीटा का वैल्यू चार बटा पाँच हो रहा होगा, और जिस वक्त थीटा फोर्थ क्वाड्रेंट में हो रहा होगा टेन का, उस वक्त साइन थीटा का वैल्यू माइनस चार बटा पाँच हो रहा होगा। समझ गए? तो हमारा आंसर ये हो गया, बी हो गया। उम्मीद करते हैं कि सर समझ में आ गया होगा कि इसके मतलब क्या हुआ, क्योंकि थीटा हमारा फिक्स नहीं किया हुआ था। हम्म, अब देखते हैं दूसरा क्या है सर। हाँ बहुत अच्छा क्वेश्चन है दूसरा भी। दूसरा क्या बोल रखा है कि if theta and phi are acute angle, theta और फाई जो है दोनों क्या है, एक्यूट एंगल है। एक्यूट एंगल में होने का मतलब क्या है, जीरो और नब्बे के बीच में होगा। Satisfying sine theta equal to one by two, मतलब थीटा और फाई दोनों फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा। Sine theta equal to one by two and cos phi equal to one by three, तो बोल रहा है थीटा और फाई क्या होगा, समझ गए। तो क्या दे रखा है बेटा कि sine theta equal to one by two दे रखा है तो थीटा इक्वल टू हमारा कितना हो गया, तीस डिग्री हो गया, फिक्स हो गया। हाँ एक्यूट एंगल भी है हमारा, समझ गए, एक्यूट एंगल भी है हमारा। आप समझिएगा बात को कि कॉस फाई इक्वल टू कितना दे रखा है, वन बाई थ्री। हाँ, और कॉस का वैल्यू वन बाई थ्री के लिए कोई फिक्स एंगल नहीं है, हमको नहीं पता है, कोई फिक्स एंगल हमको नहीं पता है। जैसे sine theta equal to one by three, तो वन बाई टू साइन theta का वैल्यू कब होगा, जब थीटा इक्वल टू तीस डिग्री रखेंगे। तो ऐसा कोई वैल्यू नहीं पता है कि जिसके लिए यहाँ पे कुछ रखें और उसका वैल्यू वन बाई थ्री हो जाए, क्योंकि अगर ऐसा होता तो हम सम करके बता दिए रहते हैं। समझ गए बात को, ऐसा अगर रहता तो हम सम करके क्या करते हैं, बता दिए रहते हैं। तो इस बीच में क्या करना पड़ेगा कि देखते हैं कि वन बाई थ्री किसके किसके बीच में वैरी करता है, समझ गए कि वन बाई थ्री किसके किसके बीच में वैरी करता है। तो देखते हैं कि जीरो, जीरो और वन बाई टू के बीच में वन बाई थ्री लाई कर जाएगा, कहीं ना कहीं इसके बीच में लाई कर जाएगा, सबसे छोटा यही है, क्योंकि कॉस जीरो कितना हो गया वन, कॉस तीस कितना हो गया root three by two, cos पैंतालीस कितना हो गया one by root two, cos sixty कितना हो गया वन बाई टू, और कॉस नाइन्टी कितना हो गया जीरो। तो सबसे नज़दीक इसी के बीच में होगा, क्योंकि वन बाई टू के बाद जस्ट वन बाई थ्री होगा, समझ गए, और सिक्सटी के बाद नब्बे आता है। तो जीरो और वन बाई थ्री के बीच में होगा ये, जीरो और वन बाई थ्री के बीच में होगा। तो सोचो कि जब फाई का वैल्यू साठ डिग्री से नब्बे डिग्री के बीच में होगा, उस वक्त कहीं ना कहीं वन बाई थ्री भी होगा, क्योंकि कॉस साठ कितना हो गया वन बाई टू, और कॉस नब्बे कितना हो गया जीरो, तो वन बाई टू और जीरो के बीच में ही वन बाई थ्री होगा, समझ गए। तो फाई का वैल्यू हमारा वो हो गया, समझ गए, फाई का वैल्यू हमारा ये हो गया, समझ गए बात को। तो फाई का वैल्यू वेरी करेगा, हाँ, कि इस फाई का वैल्यू जब इसके इसके बीच में होगा तभी हमारा क्या हो जाएगा वन बाई थ्री कहीं ना कहीं इसके बीच में क्या कर जाएगा, लाई कर जाएगा, समझ गए बात सर। तो हम लोग क्या कर देते हैं, देयरफॉर क्या हो गया कि थीटा प्लस फाई पूछा है तो कितना हो गया, थीटा तो हमारा तीस डिग्री हो गया, प्लस फाई तो हमारा वेरी कर गया कितना सिक्सटी डिग्री टू नब्बे डिग्री। तो क्या होता है, कभी भी अगर ब्रैकेट का सम होता है तो ये दोनों में सम होता है, ये छोटा वाला हम सम करेंगे तो नब्बे डिग्री हो जाएगा, समझ गए, तीस और साठ, तीस और नब्बे करेंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ बीस डिग्री हो जाएगा। हाँ, क्योंकि ब्रैकेट का सम है तो छोटा वाला भी सम होगा और बड़ा वाला भी सम होगा। कितना हो गया नब्बे से एक सौ बीस, हमारा वैल्यू हो गया सी, समझ गए सर। क्या यार, तो हम लोग सर यहीं रहने देते हैं आज, हाँ आज का क्लास हम लोग यहीं रहने देते हैं। अब आप लोग नेक्स्ट क्लास में हम लोग कंपाउंड एंगल पढ़ेंगे, तो आप फोर्थ लेक्चर भी सर अच्छे से पढ़ लीजिएगा, अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट आपको सिखाएँ कि कैसे क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। ठीक है सर, बाय बाय टाटा। अच्छे से पढ़िएगा, हाँ, और अच्छे से आपको रहना भी होगा। ठीक है सर, बाय बाय।